The umbrella academy के लास्ट एपिसोड में गाइज हमने देखा था कि जो क्लाउस है उसे स्टैन ने मार दिया था। इसी के कारण न जाने वो कहाँ स्वर्ग नर कहीं पे चला गया था, जहाँ पे वो अपनी मॉम से मिला था और वापस से जिंदा भी हो गया था। इसी के साथ में जो वानिया है जो कि विक्टर में बदल गई थी, उसे भी पता चल गया था कि जिसने सबकी माओ को मारा है और जिसके कारण इतनी बड़ी कयामत आई थी, वो सब कुछ हार्लिन के कारण शुरू हुई थी। और अब सब लोग मिलकर हार्लिन को मारना भी चाहते हैं। साथ ही में लाइला को भी अब समझ में आ गया था कि जल्द से जल्द यहाँ पे कयामत आने वाली है, तो अब डिएगो के साथ में रहने का वक्त आ गया है। साथ ही में एलिसन और लूथर के बीच में भी बहुत गंदा झगड़ा हुआ था। आखिरी सीन में हमें पता चला था कि नंबर फाइव जो है उसे पोगो के बारे में कोई चीज पता चली है। इसी के कारण वो पोगो को ढूंढता ढूंढता पोगो तक पहुंच जाता है। इसी सारी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर सिक्स की शुरुआत होती है, जहां एपिसोड की स्टार्टिंग में हमें पोगो ही दिखाया जाता है। अब इस वक्त गाइस अगर आप सीजन वन की कंपैरिजन करें तो सीजन फर्स्ट के अंदर पोगो ने Umbrella Academy वालों के साथ में बहुत साथ निभाया था। जो सर हारग्रीव्स थे उनके साथ में उसने कई सारे एक्सपेरिमेंट किए थे, बच्चों को ट्रेनिंग दी थी। लेकिन यहाँ पे सीजन थर्ड के अंदर दिखाया गया है कि पोगो यहाँ पे इन बच्चों का एक मार्शल आर्ट का टीचर बना हुआ है। हालांकि फर्स्ट सीजन के अंदर उसे टीचर नहीं दिखाया गया है, बल्कि एक साइंस एक्सपेरिमेंट डॉक्टर टाइप का दिखाया गया है। लेकिन अभी थर्ड सीजन के अंदर वो सारे बच्चों को यानी कि स्पैरो अकेडमी के बच्चों को मार्शल आर्ट सिखा रहा था। इस वक्त हम देखते हैं कि ये सारे बिल्कुल नौजवान थे, काफी ज्यादा यंग लग रहे थे, यानी कि दो हजार उन्नीस की टाइमलाइन तो नहीं थी, बल्कि उससे भी पहले दो हजार चौदह की टाइमलाइन थी। हम यहाँ पे देखते हैं कि बेन और जैमी एक साथ में फाइट कर रहे थे। जैमी की पावर थी कि वो किसी को भी एक इल्यूजन के अंदर डाल सकती थी, वहीं पे बेन की पावर थी कि वो अपने अंदर से टेंटिकल्स निकाल के किसी को भी पकड़ सकते थे। जैमी पकड़ी गई थी और बेन बिल्कुल जीत पे था कि वो जीत ही गया है। लेकिन तभी यहाँ पे पहुंच जाते हैं हमारे सर हारग्रीव्स, जो कि जैमी को कहते हैं कि वो हार तभी मानेगी जब उसे खुद फील होगा। अब यहाँ पे पोगो का क्या काम था कि वो एक ट्रेनर है तो ज्यादा लड़ाई ना होते हुए चीजों को थोड़ा सॉर्ट रखे। लेकिन यहाँ पे सर हारग्रीव्स आके कहते हैं कि चीजें इतनी आसानी से कभी किसी को नहीं मिलती है, किसे कब मरना है ये उसकी खुद की पावर तय करेगी। और तभी जैमी के अंदर थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आता है और वो अपने हाथ में एक लकड़ी का टुकड़ा लेके सीधा बेन के टेंटिकल के अंदर घुसा देती है, जिस चक्कर में बेन को बहुत ज्यादा पेन होता है और जैमी हारी हुई बाजी भी जीत जाती है। अब यहाँ से सब लोगों को जाने के लिए कहा जाता है। यहाँ पे सर हारग्रीव्स कहीं ना कहीं पोगो से भिड़ जाते हैं और उसे कहते हैं कि अगर तुम बच्चों को सही से सिखा नहीं सकते तो तुम यहाँ से जा सकते हो। पोगो का बच्चों से बहुत ज्यादा अटैचमेंट था और वो कहता है कि मैं एज अ ट्रेनर बच्चों को कभी भी गलत चीज नहीं सिखाऊंगा, फिर चाहे तुम कुछ भी कहो, अगर तुम मुझे जाने के लिए कहते हो तो मैं यहाँ से चला जाऊंगा। पोगो को उसी सेम टाइम उस जगह को छोड़ के जाना पड़ता है। जब पोगो यहाँ से जा रहा था सारे स्पैरो अकेडमी वाले बच्चे रो रहे थे और जाने से पहले वो जो सबसे बड़ा भाई था यानी कि नंबर वन मार्कस उसे दवाइयों का डब्बा देके जाता है। अब दवाइयों का डब्बा गाइस वो क्यों देके जाता है ये हमें आगे थोड़ी देर में पता चलेगा। ये वही दवाइयां हैं जो कि बाकी के बच्चे अभी भी सर हारग्रीव्स को खिलाते हुए आ रहे हैं और गधे क्लाउस ने आके वो दवाइयां बंद कर दी। अब जिसके बाद में सीन यहाँ नंबर फाइव यानी कि प्रेजेंट पे शिफ्ट हो जाता है, जो कि अभी पोगो के पास आया है। पोगो ने नई जॉब ढूंढ ली है, वो लोगों के ऊपर टैटू वगैरह बनाता है। नंबर फाइव उसे बात करने की कोशिश करता है कि मैं तुम्हारा यानी कि सर हारग्रीव्स का बेटा हूँ, मैं तुम्हें बहुत अच्छी तरीके से जानता हूँ, मैं फ्यूचर से आया हूँ। लेकिन वहाँ पोगो और वहाँ के लोग नंबर फाइव पे बिलीव नहीं करते हैं और पोगो वहां से चला जाता है। नंबर फाइव पोगो का पीछा करता है बाइक वाइक चुरा के और तभी यहाँ पे सीन चेंज हो जाता है। इस वक्त भी गूगल ब्लेड चलती जा रही थी और कई सारी चीजों को अपने में समाती जा रही थी। हम देखते हैं कि एलिसन ने लास्ट एपिसोड के अंदर हार्लिन को किसी सेफ जगह पे ले जाने के बारे में सोचा था। अब यहाँ पे जो एलिसन थी वो पूछती भी है हार्लिन से कि आखिर तुम्हें किस तरीके की आवाजें सुनाई देती है, तुम क्या महसूस कर पाते हो। जहाँ पे हार्लिन कहता है कि मैं हर छोटी से छोटी आवाज को और अंदर की जो वाइब्रेशन है उसे समझ पाता हूँ। एलिसन कहती है कि बताओ आखिर मेरी क्या वाइब्रेशन है। जहाँ पे हार्लिन मुंह पे कह देता है कि तुम्हारी तो बहुत गंदी वाइब्रेशन है, यानी कि तुम एक अच्छी इंसान नहीं हो। जिसके कुछ देर बाद में अब यहाँ पे विक्टर भी पहुंच जाता है। एलिसन पूछती है कि आखिर तुम यहाँ पे क्या करने आए हो और आखिर तुम इसके साथ में करने क्या वाले हो, मुझे कुछ चीजें तो बताओ। जहाँ पे विक्टर कहता है तुम छोड़ो इन सारी चीजों को, हम दोनों मिलकर सारी चीजें सॉर्ट आउट कर लेंगे। लेकिन एलिसन का कहना था कि गूगल ब्लेड आ रखी है, पूरी दुनिया बर्बाद होने वाली है, कयामत आने वाली है, हमें उससे जाके लड़ना चाहिए, ना कि तुम यहाँ पे टाइम वेस्ट करो। विक्टर कहता है कि मुझे थोड़ी देर का टाइम दे दो, मैं बस सारी चीजें जल्द से जल्द ठीक कर लूंगा। जहाँ पे एलिसन कहती है कि तुम्हारे पास सिर्फ रात तक का वक्त है, अगर तुमने चीजें ठीक नहीं करी तो मैं तुम्हें अपनी पावर से यहाँ से उठा के ले जाऊंगी। जिसके बाद में सीनियर लाइला और डिएगो के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। लाइला अब हर जगह अपने बेटे स्टैन को ढूंढ रही थी, लेकिन उसे कहीं पे भी स्टैन नहीं मिल रहा था। तो डिएगो कहता है कि वो छोटा बच्चा है, इधर उधर होगा, मिल जाएगा जल्द ही। जिसके बाद में सीनियर लूथर के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। अब लास्ट एपिसोड के अंदर जो लूथर था वो एलिसन से झगड़ा करके आया था और यही बात अभी स्लोन को समझ में आ जाती है कि कहीं ना कहीं लूथर का मूड बहुत ज्यादा खराब है, वो बहुत ज्यादा खा रहा है। इसी के कारण वो लूथर से पूछ लेती है बताओ कि आखिर बात क्या है। जहाँ पे लूथर बता देता है कि उसका उसकी फैमिली वालों से झगड़ा हुआ है, वो वापस उस घर के अंदर बिल्कुल नहीं जाएगा, उसकी वहाँ पे बनती ही नहीं है। लेकिन बस एक ही बात सच है कि वो स्लोन से बहुत ज्यादा प्यार करता है और वो उससे हमेशा करता रहेगा, क्योंकि उसे बस वो ही एक सच्ची इंसान मिली है। ये दोनों आपस में बात कर ही रहे थे कि तभी यहाँ पे फ्ली पहुंच जाती है, जो कि स्लोन को कहती है कि मुझे पता है कि तुम्हारे कमरे के अंदर कोई है। स्लोन थोड़ी सी शर्मा जाती है कि आखिर तुम्हें कैसे पता चला। जहाँ पे फ्ली आके कहती है कि बेन को उससे बात करनी है, उससे मिलना है। और स्लोन कहती है कि ठीक है हम थोड़ी देर के अंदर बाहर आते हैं। जिसके बाद में सीनिया वापस लायला के ऊपर शिफ्ट हो जाता है और अब वो डिएगो को देखती है और कहती है कि यहाँ पे कुछ तो जरूर गड़बड़ है। यहाँ पे जो स्टैन जो छोटी मोटी सी चॉकलेट्स खाता है वो उस दरवाजे के बाहर कचरा पड़ा था। अब गाइस ये दरवाजा पहले भी खुला था और इस दरवाजे के अंदर पहले से हमें काफी सारी चीजें लग रही थी कि जरूर इसके पीछे कोई ना कोई सीक्रेट तो होगा ही होगा। अब इन दोनों से वो दरवाजा खुल जाता है। दोनों देखते हैं कि अंदर की तरफ बहुत सारी लाइट्स है, बहुत इंटरेस्टिंग सी जगह है और इन दोनों को लग रहा था कि स्टैन जरूर भागता भागता अंदर चला गया होगा। इसी के कारण अब डिएगो और लाइला भी इसी वे को फॉलो करते हुए एक दूसरे कमरे के अंदर पहुंच जाते हैं। इन्हें लगता है कि ये घूम के इसी कमरे में पहुंच गए, लेकिन जब ये ध्यान से देखते हैं तो इस कमरे की चीजें बदली हुई थी। जैसे कि ये जो बुल का मुंह था तो यहाँ पे बुल का पिछवाड़ा था, उस कमरे के अंदर बुल का मुंह था। इसी के साथ में जो ड्राइंग्स थी वो भी बिल्कुल चेंज थी। यहाँ पे रखे हुए सामान भी बिल्कुल अलग थे। इसका मतलब था कि ये वो कमरा तो नहीं है जहाँ से जस्ट अभी अभी आए हैं। जिसके बाद में सीनियर वापस से विक्टर के ऊपर शिफ्ट हो जाता है, जो कि अभी कोशिश कर रहा था कि हार्लिन के साथ में मिलके वो उसकी पावर्स को वापस ले ले, ताकि हार्लिन जो इतना परेशान हो रखा है या फिर लोग उसे परेशान या हार्लिन अपनी पावर्स को कंट्रोल नहीं कर पाता तो विक्टर उन पावर को वापस ले ले। वो विक्टर को समझाता है कि आखिर उसे कैसे बारीक आवाजें सुननी है, उसे लोगों के सेंसेशन को महसूस करना है, वाइब्रेशन को महसूस करना है। जिसके बाद में अभी विक्टर जो है इन चीजों को ध्यान से सुनता है और कहीं ना कहीं जैसी आवाजें उसे सुनाई देती है तो वो अपने सर को पकड़ लेता है। यहाँ पे अभी गोला बन चुका था, बहुत बड़ा एनर्जी सोर्स बन गया था। हार्लिन अपनी सारी एनर्जी मिला के विक्टर को दे ही रहा था, लेकिन तभी एलिसन को लगता है कि यहाँ पे कुछ तो गड़बड़ है, विक्टर मर जाएगा। जबकि विक्टर तो कह रहा था कि हाँ मैं ये चीजें कर सकता हूँ, लेकिन एलिसन ने आके इन सारी चीजों के अंदर इंटरप्ट कर दिया। तब यहाँ पे विक्टर कहता है कि तुम्हें अभी यहाँ पे थोड़ी देर के लिए बैठ जाना चाहिए, बल्कि यहाँ से चले जाना चाहिए। एलिसन समझाती है कि तुम मर जाओगे, लेकिन विक्टर मना करता है कि मैं सारी चीजें ठीक कर दूंगा। जिसके बाद में सीन लूथर के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। उसी के साथ में स्लोन बैठी थी और लूथर को कहीं ना कहीं लग रहा था कि उसका भाई यानी कि बैन उसे जरूर आके मारेगा। तो स्लोन कहती है कि अरे तुम टेंशन मत लो, कोई तुम्हें टच भी नहीं करेगा। इतनी देर में यहाँ पे बैन आ जाता है और स्लोन को यहाँ से जाने के लिए कहता है। असल के अंदर बार बार में जब लूथर और ये सारे के सारे Umbrella Academy वाले बैन को अपना भाई बताते तो बैन पूछता है कि आखिर तुम लोग मुझे क्यों बार बार में अपना भाई बताते हो, आखिर इसके पीछे का राज क्या है। जहाँ पे लूथर बताता है कि हम लोगों का एक बहुत बड़ा पेन था, बचपन के अंदर हम एक फाइट के अंदर गए थे, तो बहुत अच्छे इंसान थे, बहुत हंसी मजाकिया इंसान थे, लेकिन वहां पे तुम्हारी डेथ हो गई थी, जिसके बाद से हम तुम्हें कभी भूले ही नहीं। अगर हम में से कोई एक कड़ी है जहाँ पे हम किसी को याद करते तो वो सिर्फ और सिर्फ तुम थी, तुम बहुत अच्छे इंसान थे और मैं जानता हूँ आज भी तुम्हारे अंदर वो बैन छुपा हुआ है, वो जरूर इस टाइमलाइन का नहीं है लेकिन वो तुम ही तो हो। जहाँ पे बैन इन सारी चीजों से डिनाई कर देता है कि मैं तुम्हारा वाला बैन नहीं हूँ। अब यहाँ पे वो लूथर के साथ में एक डील करने के लिए आया था और वो लूथर के लिए एक ड्रेस लेकर आता है। यहाँ पे ग्रेस एक ड्रेस लाती है, यानी कि वो रोबोट ड्रेस लाती है और वो लूथर को डील देता है कि अब तुम्हें इधर उधर जाने की जरूरत नहीं है बल्कि हमारे साथ रहने की जरूरत है। लूथर कहता है कि ऐसा नहीं हो सकता, मैं Umbrella Academy का मेंबर हूँ, मेरे फैमिली मेंबर वो है। जहाँ पे बेन कहता है कि मैं अब तुम्हारे साथ नहीं लड़ना चाहता बल्कि तुम्हारे साथ रहना चाहता हूँ, तो तुम इस चीज को एक्सेप्ट करो, सोच लो और तुम जब तक चाहो तब तक यहाँ पे रह सकते हो। अब बेन तो यहाँ पे अपना गेम खेल के चला गया था, कहीं ना कहीं वो लूथर के दिमाग को मैनिपुलेट कर देता है, लेकिन ये चीज फ्ली को पसंद नहीं आती। वो कहती है कि तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। जिसके बाद में सीनियर नंबर फाइव के ऊपर शिफ्ट हो जाता है, जो कि पोगो को ढूंढता हुआ एक जंगल वंगल के अंदर पहुंच जाता है, लेकिन वहां पर बैठी हुई बाहर लड़की उसे अंदर की तरफ नहीं जाने देती, लेकिन पोगो कहता है कि उसे अंदर आने दो। जिसके बाद में अब नंबर फाइव अंदर चला जाता है, पोगो के पास बैठता है और उसे सब बताना शुरू करता है कि देखो मैं फ्यूचर से आया हूँ और कई सारी बातें जो कि मुझे तुमसे शेयर करनी है। सर हारग्रीव्स का यानी कि रेजिनल्ड हारग्रीव्स का मैं बेटा हूँ, तुम वहाँ पे काम करती थी और भी न जाने कई सारी चीजें। पोगो अब इन चीजों को सुन के कहीं ना कहीं समझ पा रहा था कि ये लड़का इतना भी बेवकूफ नहीं है, समझदार ही है। उसके बाद में जो नंबर फाइव था अपनी पॉकेट के अंदर से वही स्किन का टुकड़ा निकालता और बोलता है कि ये तुमने ही बनाया है, फ्यूचर के अंदर ये मेरी बॉडी पे मिला था, अब आखिर इसका मतलब क्या हो सकता है। जिसके बाद में पोगो एक बुक निकालता है और उसके बाद में सेम पैटर्न के ड्राइंग्स दिखाता है और कहता है कि सर हारग्रीव्स हर वक्त ये बनाता रहता था, जिसका नाम ओब्लिवियन था। असल के अंदर वो एक प्रोजेक्ट पे काम कर रहा था, उसके पास में जो बच्चे हैं स्पैरो अकेडमी वो उन्हें एक ऐसी जगह पे भेजना चाहता था जहां से वो बच्चे कभी वापस नहीं आ सकते थे। पोगो उन्हें इन चीजों को करने के लिए मना करता था और अब नंबर फाइव पछताता और कहता है कि हाँ बिल्कुल इसी चीज की तो दवाइयां चल रही थी और मेरे गधे भाई क्लाउस ने वो दवाइयां खाने से मना करवा दी। इसका मतलब है कि सर रेजिनल्ड हारग्रीव्स जरूर उस प्रोजेक्ट को वापस से स्टार्ट करेंगे। जिसके बाद में सीनियर रेजिनल्ड हारग्रीव्स के ऊपर ही शिफ्ट हो जाता है। उनके घर में एक बार फिर से क्लाउस घुस गया था। अभी क्लाउस को कई सारी चीजों के क्वेश्चन के आंसर पूछने थे। वो असल के अंदर ये जानना चाहता था कि हारग्रीव्स ने उसके ऊपर किस तरीके का काम किया, किस तरीके का एक्सपेरिमेंट किया कि वो मर के वापस से जिंदा हो जाता है। वो हारग्रीव्स को ये सिचुएशन बताने की कोशिश करता है कि मैं गया था, वहां पे मुझे एक लड़की मिली, साइकिल चलाने वाली लड़की मिली, सूप था, खाना था, ये था वो था, लेकिन हारग्रीव्स को कुछ समझ नहीं आता। इसी के कारण हारग्रीव्स उसे कहता है कि बैठो और मुझे शांति से सब कुछ बताओ कि आखिर तुम्हारे साथ में हुआ क्या था। या दूसरी तरफ हम लाइला और डिएगो को देखते हैं जो कि एक नई जगह पे पहुंच गए थे। अब ये गाइस होटल ऑब्सीडियन नहीं था बल्कि एक दूसरी जगह थी जो कि बिल्कुल होटल ऑब्सीडियन के जैसे दिख रही थी। डिएगो आता है, बेल बजाने वाला था, लेकिन लाइला उसे उस वक्त के लिए मना कर दी थी कि नहीं नहीं अभी तुम बेल मत बजाओ, यहाँ पे लिखा हुआ है कि मत बजाओ, इसका मतलब मत बजाओ, ये जगह कुछ तो डिफरेंट है। या दूसरी तरफ जो क्लाउस था वो अभी सारी सिचुएशन बताता जा रहा था और जो हारग्रीव्स थे वो इन सारी चीजों को लिखते जा रहे थे कि जो क्लाउस है उसके पास में मरने के बाद में वापस जीने की पावर है। क्लाउस यहाँ पे उस कमरे के बारे में भी बताता है जहाँ पे व्हाइट कलर का बुल बना हुआ था, साथ ही में एक दरवाजा था जिसके अंदर रोशनी निकल रही थी। अब आखिर वो वापस से जिंदा कैसे हुआ? लेकिन तभी सर हारग्रीव्स उठते हैं और उसके पीछे कुछ स्टिचेस लगा देते हैं और फिर कहते हैं कि चलो क्यों ना हम ट्राई करते हैं। असल के अंदर सर हारग्रीव्स ने क्लाउस के ऊपर इतनी ज्यादा एनर्जी का इस्तेमाल करा कि कहीं ना कहीं उन्होंने क्लाउस को मारने की कोशिश करी ताकि वो अपनी आंखों से देख सके कि क्लाउस मर के वापस से कैसे जिंदा होता है। जिसके बाद में सीन वापस से पोगो और नंबर फाइव के ऊपर शिफ्ट हो जाता है, जहाँ पे ये प्रोजेक्ट ओब्लिवियन के बारे में ही बात कर रहे थे कि आखिर वो किस तरीके का प्रोजेक्ट है। अगर फ्यूचर नंबर फाइव के ऊपर ये ड्राइंग बनी हुई है, इसका मतलब है कि उसे ये ड्राइंग अभी के अभी बनवानी पड़ेगी। पोगो भी इस बात के लिए रेडी हो जाता है और नंबर फाइव अपने ऊपर वही वाला टैटू बनवाने लगता है। जिसके बाद में सीन यहाँ विक्टर और हार्लिन के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। अब हार्लिन यहाँ पे विक्टर को समझा ही रहा था कि उसे किस तरीके से आवाजों को महसूस करना पड़ेगा, उसे हर एक छोटी से छोटी बारीकी सुननी पड़ेगी। आवाजें सुनने से कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा जब तक कि वो उसे महसूस ना कर सके। जिसके बाद में अब विक्टर इन सारी चीजों को समझने लगता है। हार्लिन उसके कानों के ऊपर एक छोटा सा हेडसेट लगा देता है और उसके बाद में उसके हाथ पकड़ लेता है। अब कहीं ना कहीं यहाँ पे पावर सोर्स बनना वापस से स्टार्ट हो जाता है। यहाँ दूसरी तरफ हम एलिसन को देखते हैं जो कि बस बेचारी दूर बैठ के रो ही रही थी। तभी उसे सपने के अंदर अपना पुराना पति मिलता है, यानी कि रे मिलता है, जो कि उसे बातचीत करने लगता है। एलिसन को पता था कि वो इंसान असलियत में नहीं है बल्कि सिर्फ और सिर्फ एक इमेजिनरी है। लेकिन रे कहता है कि तुम बहुत अच्छे इंसान हो और हम एक बार तो जरूर मिलेंगे और अगली बार जब भी मिलेंगे तो साथ रहेंगे। एलिसन इन चीजों को देख के कहती है कि प्लीज ये सब बातें मत बोलो क्योंकि तुम ओरिजिनल में नहीं हो, तुम एग्जिस्ट ही नहीं करते, प्लीज मेरे साथ ऐसा मत करो। लेकिन रे कहता है कि मैं भले ही तुम्हारे साथ नहीं हूँ लेकिन मैं तुम्हारे दिलो दिमाग में हमेशा रहूंगा। जिसके बाद में एकदम से यहाँ पे अंधेरा हो जाता है और एलिसन को याद आता है कि वो विक्टर को कहीं तो छोड़ के आई थी और जरूर कुछ ना कुछ तो गड़बड़ हो रही है। जब तक एलिसन लौटती है तब तक यहाँ पे तो एक बहुत बड़ा गोल सा बवंडर बना हुआ था, एनर्जी सोर्स बना हुआ था, जहाँ पे हार्लिन और विक्टर दोनों आसमान के अंदर उड़ रहे थे और जो हार्लिन था वो अपनी पूरी एनर्जी निकाल रहा था ताकि वो सारी चीजें विक्टर को दे पाए। और सेम चीज ऐसी हो भी रही थी, विक्टर के अंदर सारी की सारी एनर्जी वापस आ रही थी जो कि विक्टर ने बचपन के अंदर गलती से हार्लिन को दे दी थी। अब ये सारी चीजें एलिसन देख रही थी और तभी एक बहुत बड़ा धमाका होता है। यहाँ पे एलिसन भी बहुत दूर जाके गिरती है, विक्टर और हार्लिन भी नीचे आके गिर जाते हैं। एलिसन आती है और विक्टर को संभालने की कोशिश करती है, जहाँ पे विक्टर के अंदर जितनी भी पावर बची थी तो वो हार्लिन से पूछता है कि आप ठीक तो हो ना, और यहाँ पे हार्लिन कहता है कि हम कामयाब हुए, तुम्हारे अंदर सारी पावर्स आ चुकी है और मेरे अंदर अब पावर नहीं बची है। जिसके बाद में सीनियर लाइला और डिएगो के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। लाइला यहाँ पे बैठ के मस्त सुशी वगैरह खा ही रही थी और तब जाके वो ये चीज रिवील करती है कि जिस बच्चे को ये लोग ढूंढने के लिए आए हैं यानी कि स्टैन, वो उसका खुद का बच्चा नहीं है। तो डिएगो को लगता है कि क्या तुमने बच्चा अडॉप्ट किया, जहाँ पे लाइला क्लियर करती है कि नहीं मैंने बच्चा अडॉप्ट नहीं किया, वो बस मेरी एक फ्रेंड का बच्चा है, मेरी फ्रेंड सात दिनों के लिए बाहर गई थी, मुझे उस बच्चे को संभालना था तो मैं उस बच्चे को यहाँ पे ले आई और वैसे भी मुझे चेक करना था कि तुम अच्छे डैड बन सकते हो या नहीं बन सकते हो। अब वो बहुत गंदा भड़क गया था कि तुम्हारा दिमाग खराब है, तुम किसी और की अमानत को लेकर घूम रही हो और अगर उसे कुछ भी हो जाता तो आखिर हम करते क्या, अभी तक तो ये भी नहीं पता कि वो जिंदा है कि मर गया, आखिर उसके साथ में हुआ क्या है। डिएगो पागल हो जाता है, उसे तो बस स्टैन को ढूंढना ही था। या दूसरी तरफ हम देखते हैं कि वापस से एलिसन और हार्लिन एक साथ में मिलते हैं। हार्लिन तो उठ के बाहर आ गया था और बताता है कि जो विक्टर है वो काफी ज्यादा थक गया है, इसी के कारण अंदर रेस्ट कर रहा है और वो उसके बाद में एलिसन से माफी मांगता है। तो एलिसन कहती है कि तुम किस बात की माफी मांग रहे हो। अब यहाँ पे गलती से हार्लिन के मुंह से निकल जाता है कि क्या तुम्हें विक्टर ने कुछ बताया नहीं है वो मॉम के चक्कर में, जहाँ पे अब एलिसन सारी की सारी बात पकड़ लेती है। असल के अंदर अभी तक भी विक्टर ने इस बात को छुपा के रखा था, क्योंकि विक्टर को पता था कि अगर किसी को भी पता चल गया कि हार्लिन ने सबकी माओ को मारा है और उसी के चक्कर में ये सारी कयामत आई है और उसी के चक्कर में टाइमलाइन बदली है तो बहुत ज्यादा गड़बड़ हो जाएगी। ये बात एलिसन के सामने आ जाती है तो वो तो सबसे पहले चिल्लाती है, क्योंकि ना हार्लिन किसी की माँ को मारता, ना ही ये टाइमलाइन बदलती और ना ही किसी के बच्चे नहीं होते या फिर सारी चीजें गड़बड़ नहीं होती। तो एलिसन कहती है कि, कि तुम्हारे चक्कर में मैं मेरी बेटी से दूर हुई, ना ही मैं मेरे पति से मिल पा रही हूँ, सब कुछ तुम्हारे चक्कर में हुआ, आखिर तुम ऐसे कैसे कर सकते हो, क्यों किसी को मार सकते हो। हार्लिन इतना समझाता है कि ये चीजें बहुत अनइंटेंशनली थी, उसने कुछ भी जानबूझकर नहीं किया था, ये चीजें उसके बस में नहीं थी और विक्टर ने शायद सबको बता दिया था, उसे ऐसा लग रहा था। और अब हार्लिन को लगता है कि जरूर एलिसन उसके साथ में कुछ ना कुछ तो कर ही देगी। यहाँ दूसरी तरफ हम डिएगो को देखते हैं जो कि उसी होटल के कंपाउंड के अंदर घूमे जा रहा था और यहाँ से बाहर निकलने की कोशिश करता है, लेकिन वो बाहर जा ही नहीं पाता, घूम घूम के यहीं आ जाता है। और अब डिएगो कहता है कि मुझसे अब चीजें बर्दाश्त नहीं हो रही है, मैं स्टैन को ढूंढ के ही रहूंगा। इस चक्कर में वो बेल बजा देता है। जैसे ही डिएगो यहाँ पे बेल बजाता है कि तभी ये पूरा होटल चेंज हो जाता है, अलग ही तरीके की यहाँ रोशनी आने लगती है और ऐसा लग रहा था कि कोई बहुत बड़ा मॉन्स्टर उसकी तरफ आने लगता है। इन दोनों को समझ नहीं आता कि किस तरीके की आवाज है। तभी एक मॉन्स्टर की कुल्हाड़ी आती है जिससे कि डिएगो की दो हाथ की उंगलियां कट जाती है। डिएगो और लाइला बिना किसी की परवाह करे फुल स्पीड से भागते हैं, इतनी तेज भागते हैं कि सीधा भागते हुए उसी कमरे से आर पार हो जाते हैं और दरवाजे को जोर से बंद कर लेते हैं। इन दोनों के होश उड़ जाते हैं, फट जाती है कि ओ शिट, आखिर ये हुआ तो हुआ क्या इनके सामने एकदम से, और ये मॉन्स्टर कहाँ से घूम रहा था। ये दोनों दरवाजा बंद करते हैं और आखिरकार वो मॉन्स्टर चला जाता है, लेकिन इन्हें कुछ समझ में नहीं आता कि हुआ क्या। और इन दोनों के सामने स्टैन आ जाता है। असल के अंदर स्टैन कहीं गायब हुआ ही नहीं था, बल्कि वो तो इधर उधर कुछ पीने के लिए गया था। लेकिन तभी गूगल ब्लेड आती है और अपने साथ में स्टैन को गायब कर देती है। यानी कि स्टैन, जिसके बारे में भी कुछ देर पहले बात हो ही रही थी कि अगर गूगल ब्लेड आई तो वो सबको मार देगी, और इन दोनों ने अपने सामने ही स्टैन को मरता हुआ देखा। जिसके बाद में सीनियर स्पैरो अकेडमी के कुछ मेंबर्स के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। असल में एलिसन की बात हुई थी कि स्पैरो अकेडमी को अगर हार्लिन मिल गया तो सारी दुश्मनी खत्म हो जाएगी। तो एलिसन हार्लिन को मारपीट के आधा बेहोश करके स्पैरो अकेडमी के पास में ले आती है। अब यहाँ पे सर हारग्रीव्स भी खड़े थे जो कि बड़ी क्रीपी सी स्माइल देते हैं और साथ ही में एलिसन लूथर को भी देखती है जिसने स्पैरो अकेडमी को कहीं ना कहीं ज्वाइन कर लिया था क्योंकि उसने स्पैरो अकेडमी के कपड़े पहन रखे। और इसी के साथ गाइस ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो क्या स्पैरो अकेडमी वाले मिलकर हार्लिन को मार देंगे या फिर हार्लिन बच जाएगा, ये सारी चीज तो गाइस हमें आगे आने वाले एपिसोड्स में पता चलेगी। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगले एपिसोड में, तब तक के लिए टाटा।